नमस्कार स्टूडेंट्स, मैं हूं आपकी Biology मेंटर दिशा पामेचा और आज मैं आपके लिए एक लेकर आई हूं नया चैप्टर जिसका नाम है हमारा उत्सर्जी उत्पाद एवं उनका निष्कासन, मतलब excretory products and their elimination. मतलब हमारे शरीर में जो भी वेस्ट बन रहा है उसको शरीर से हम कैसे निकालेंगे। तो पहले हम पढ़ेंगे कि कौन-कौन से वेस्ट पढ़ रहे हैं और फिर हम पढ़ेंगे कि क्या-क्या तरीके हैं ऑर्गेनिजम्स में अलग-अलग जो कि कैसे अपना वेस्ट बाहर निकालते हैं। ठीक है, चलिए आइए शुरू करते हैं एक्सक्रीशन से, राइट। सो एक्सक्रीशन क्या होता है? एक्सक्रीशन होता है हमारे शरीर में जो भी क्या है मेटाबॉलिक वेस्ट है। क्या है? मेटाबॉलिक वेस्ट। मेटाबॉलिक वेस्ट मतलब जो भी वेस्ट, जो भी वेस्ट प्रोडक्ट, जो भी वेस्ट प्रोडक्ट बनता है, किसके टाइम में बना है? फूड के ऑक्सीडेशन के टाइम पे, फूड के ऑक्सीडेशन के टाइम पे जो भी वेस्ट प्रोडक्ट बनता है उसको क्या करना, इस वेस्ट को हमारे को क्या करना है, एलिमिनेट कराना है फ्रॉम the body, शरीर से निकालना है, एलिमिनेट फ्रॉम the body, हमारे शरीर से निकालने को, इसको हम क्या कहते हैं, एक्सक्रीशन कहते हैं। अब बेटा दो तरीके की बातें होती हैं, एक होता है एक्सक्रीशन, क्या होता है, एक होता है एक्सक्रीशन और दूसरा होता है हमारा डीफेकेशन। क्या होता है? डीफेकेशन, मतलब क्या करना, जो भी हमारे शरीर में अनडाइजेस्टेड, अनडाइजेस्टेड फूड है या फिर क्या है, अनडाइजेस्टेड मैटर है, जिसमें से क्या निकाल लिए गए हैं, पोषक तत्व निकाल लिए गए हैं, लेकिन अब हम उनको और ज़्यादा पचा नहीं सकते, इनको शरीर से बाहर निकालना, कहाँ से, एनस से बाहर निकालने को हम क्या कहते हैं, डिफिकेशन करना कहते हैं। ये जो अनडाइजेस्टेड फूड है ये क्या बनाता है, हमारे शरीर में मल बनाता है। क्या बनाता है? स्टूल बनाता है, फीसेस बनाता है। क्या बनाता है? फीसेस बोलते हैं हम इसको, ठीक है। तो उसको हमारे शरीर से निकालने को हम क्या बोलते हैं, डिफिकेशन बोलते हैं। एक तो हमारे पास होता है डिफिकेशन, दूसरा हमारे पास है एक्सक्रीशन। एक्सक्रीशन में बेटा आपके पास क्या आता है, एक्सक्रीशन में आपके पास आता है कि शरीर में जो भी आपका मेटाबॉलिक वेस्ट बना है, क्या बना है, मेटाबॉलिक वेस्ट बना है, उसको शरीर से बाहर निकालना। अब शरीर से बाहर निकालने में जो ये मेटाबॉलिक वेस्ट बना है वो कैसा होता है, वो होता है नाइट्रोजीनस, मतलब उसमें क्या होता है, नाइट्रोजन होता है। तो नाइट्रोजीनस वेस्ट को शरीर से बाहर निकालने को हम क्या कह रहे हैं, एक्सक्रीशन कह रहे हैं। अब ये जो नाइट्रोजीनस वेस्ट होता है ये काफ़ी तरीके का होता है, पांच तरीके के नाइट्रोजनस वेस्ट होते हैं जो कि हमने एनिमल किंगडम में भी पढ़े थे। एक होता है हमारा सबसे ज्यादा जहरीला अमोनिया, फिर उसके बाद आता है यूरिया, और आता है कुछ जानवर रिलीज करते हैं यूरिक एसिड, कुछ जानवर रिलीज करते हैं excess of amino acids, right, और कुछ जानवर रिलीज करते हैं guanine as their nitrogenous waste. तो ये क्या है, पांच तरीके के अलग अलग क्या है, मेटाबॉलिक वेस्ट हैं, या फिर आप इसको बोल सकते हैं नाइट्रोजनस वेस्ट। और इन वेस्ट को शरीर से बाहर निकालने को हम क्या बोल रहे हैं, एक्सक्रीशन बोल रहे हैं। और मल को जब हम शरीर से बाहर निकालते हैं उसको हम क्या बोलते हैं, डीफेकेशन बोलते हैं। इतनी बात समझ आ गई। So excretion is the elimination, elimination मतलब शरीर से बाहर निकालना, किसको, मेटाबॉलिक वेस्ट प्रोडक्ट्स को फ्रॉम द एनिमल बॉडी। कहाँ से, एनिमल बॉडी से बाहर निकालना। अब क्यों निकालना है हमारे को ये, अब हमारे को क्यों निकालना है ये, क्योंकि एक्सक्रीशन का जो मेजर पर्पस है, एक्सक्रीशन का जो मेजर पर्पस है वो ये है कि हमारे शरीर में सॉल्ट का और वाटर का मात्रा, सॉल्ट की और वाटर की मात्रा को क्या करना है, रेगुलेट करना है, मेंटेन करना है, बैलेंस बना के चलना है। ना तो सॉल्ट ज़्यादा होना चाहिए ना वाटर ज़्यादा होना चाहिए। इसलिए क्या कर रहे हैं हम, इसलिए हम क्या कर रहे हैं, रेगुलेट कर रहे हैं composition of body fluids and tissues. Tissues में जो सॉल्ट और वाटर की मात्रा है उसको रेगुलेट करने के लिए हम क्या कर रहे हैं, एक्सक्रीशन कर रहे हैं, ठीक है। उसके बाद में देखिए defecation is the removal of waste and undigested food, वो खाना जो कि पच नहीं पाया है, किस फॉर्म में, फीसेस के फॉर्म में, मल के फॉर्म में, उसको हम क्या बोलते हैं, डीफिकेशन बोलते हैं। और ये कहाँ से होता है, एनस से होता है, जबकि एक्सक्रीशन हमारा कहाँ से हो रहा है, मेजरली किडनी से हो रहा है, राइट, ठीक है। ऑस्मो रेगुलेशन की अगर हम बात करें तो ऑस्मो रेगुलेशन क्या होता है कि शरीर का जो नमक और पानी है, जो शरीर का क्या है, सॉल्ट है और जो वाटर है, उसके कॉन्सेंट्रेशन को रेगुलेट करना है। क्या करना है, रेगुलेट करना है। इस प्रोसेस को हम बोलते हैं ऑस्मो रेगुलेशन, मतलब टू बैलेंस। क्या बैलेंस करना है, या फिर बैलेंस नहीं बोल के हम इसको और क्या बोल सकते हैं, हम इसको बोल सकते हैं to regulate, to what, regulate osmolarity of the body, osmolarity, ठीक है। अब ये ऑस्मोलैरिटी क्योंकि हम पढ़ ही रहे हैं तो हम देख लेते हैं, जब हमने बचपन छोटी क्लासेस में क्या पढ़े थे, isotonic, hypotonic and hypertonic solutions के बारे में बात किया था। तो एक क्या है हमारे पास में, एक हमारे पास में सेल है, ठीक है, ये सेल है, इसके अंदर कुछ सॉल्ट्स हैं और सॉल्ट के साथ में क्या है, पानी भी है। सॉल्ट के साथ में क्या है, पानी भी है, ठीक है। पानी को हम ऐसे कर देते हैं, राइट। तो सॉल्ट के साथ में पानी भी है और पानी, राइट, बाहर भी है। अब जो इसका बाहर का पर्यावरण है, क्या है, बाहर के पर्यावरण में इसके पास क्या है, इसके पास पानी भी है, इसके पास क्या है, पानी भी है सॉल्ट के पास में, और इसके पास बाहर क्या है, सॉल्ट्स भी हैं, राइट। क्या है, सॉल्ट्स भी हैं, ठीक है। अब क्या है, जो मात्रा है किसकी, सॉल्ट्स की, कॉन्सेंट्रेशन, कॉन्सेंट्रेशन ऑफ सॉल्ट किसमें, सेल में, राइट, इज इक्वल्स टू किसके बराबर है, concentration of salt in the environment, in environment जिसके चारों तरफ पानी है उसमें जो सॉल्ट की मात्रा है अगर वो बराबर है जो सॉल्ट की मात्रा सेल के अंदर है, तो इस सेल पे कोई असर नहीं पड़ने वाला है। मतलब क्या होगा, जितना पानी इसमें से बाहर जाएगा, जितना पानी इसमें से बाहर जाएगा उतना ही पानी सेल के अंदर वापस आ जाएगा। किसके जरिए, डिफ्यूजन के जरिए। किसके जरिए, डिफ्यूजन के जरिए। जितना पानी बाहर जा रहा है सेल के उतना ही पानी वापस अंदर आ जाएगा। तो क्या है यहाँ पे, एक तरीके का बैलेंस बना हुआ है। क्या बना हुआ है, एक तरीके का बैलेंस बना हुआ है। ऐसी कंडीशन को या ऐसे सोल्यूशन को जहाँ पे सौ क्या है, ऑस्मो रेगुलेशन बैलेंस्ड है या ऑस्मोलैरिटी बैलेंस्ड है, उस सोल्यूशन को हम कहते हैं आइसोटोनिक सोल्यूशन। क्या कहते हैं, आइसोटोनिक सोल्यूशन कहते हैं, राइट। अब एक सोल्यूशन होता है जिसमें क्या, मान लो हमारे पास सेल है, ठीक है, हमारे पास सेल है और सेल के अंदर क्या है, जो सॉल्ट है, जो सॉल्ट है वो काफ़ी ज़्यादा है। सेल के अंदर क्या है, जो सॉल्ट है वो काफ़ी ज़्यादा है, ठीक है, चलो बना दिया काफ़ी ज़्यादा, ठीक है। और जो बाहर है सॉल्ट वो कम है एज कंपेयर टू, अगर हम कंपैरिजन करें, अगर हम तुलना करें कि सेल के बाहर जो क्या है, सेल के बाहर जो सॉल्ट कॉन्सेंट्रेशन है वो ज़्यादा है किसकी तुलना में, बाहर, बाहर के पर्यावरण की तुलना में, और बाहर के पर्यावरण में पानी बहुत ज़्यादा है। क्या है, पानी बहुत ज़्यादा है। तो यहाँ पर क्या होगा, तो एक बार सॉल्ट कॉन्सेंट्रेशन लिख लें यहाँ पे, तो सॉल्ट कॉन्सेंट्रेशन, राइट, और सॉल्ट कॉन्सेंट्रेशन यहाँ पे किसकी, इन्वायरमेंट की या फिर बाहर एक्सटर्नल कंडीशंस की या वाटर की। अब इन दोनों में कौन ज़्यादा है, इन दोनों में ये ज़्यादा है, मतलब सेल का क्या है, अंदर का जो साइटोप्लाज्म है उसमें सॉल्ट्स ज़्यादा है। तो क्या होगा, पानी कहाँ से कहाँ मूव करेगा, पानी मूव करेगा फ्रॉम हायर कॉन्सेंट्रेशन, बाहर में वाटर की कॉन्सेंट्रेशन क्या है, बहुत ज़्यादा है, राइट, और अंदर सॉल्ट वाटर की कॉन्सेंट्रेशन क्या है सेल के, काफ़ी कम है। क्या है, काफ़ी कम है। तो हायर कॉन्सेंट्रेशन से वाटर कहाँ मूव करेगा, लोअर कॉन्सेंट्रेशन में। तो मतलब क्या होगा, बाहर से सेल में पानी अंदर भरता जाएगा। क्या होगा, बाहर से अंदर सेल में पानी भरता जाएगा और ये सेल क्या हो जाएगा, फूल के कुप्पा हो जाएगा। सेल क्या हो जाएगा, फूल के कुप्पा हो जाएगा, मतलब स्वेल अप हो जाएगा, सूज जाएगा। क्यों सूज जाएगा, क्यों सूज जाएगा, क्योंकि क्योंकि इसमें क्या हो गया है, पानी भर गया है। क्या हो गया है, पानी भर गया है। और ये कब तक होता रहेगा, ये कब तक होता रहेगा, जब तक बाहर की, बाहर का जो क्या है कॉन्सेंट्रेशन है वो अंदर के सॉल्ट कॉन्सेंट्रेशन के बराबर आ जाएगा। मतलब क्या है, जो बाहर की ऑस्मोलैरिटी है वो अंदर के ऑस्मोलैरिटी के बराबर आ जाएगी, तब तक पानी कहाँ जाता जाएगा, अंदर जाता जाएगा। ऐसे कुछ केसेस में क्या होगा, ऐसे कुछ केसेस में कई बार सेल जब बहुत ज़्यादा पानी गेन कर लेता है तो सेल क्या हो जाता है, बर्स्ट भी हो जाता है, मतलब सेल फूट जाता है क्योंकि उसमें बहुत ज़्यादा पानी भर जाता है, राइट। अब इसका एक एग्जाम्पल क्या हुआ, इसका एक एग्जाम्पल हुआ कि मान लो आपने सादे पानी में रात को भिगाए मेवे, फॉर एग्जाम्पल उदाहरण के लिए हम ले लेते हैं किशमिश। तो अगली सुबह जब आप देखते हो तो वो किशमिश क्या हो जाती है, फूल के कुप्पा हो जाती है। क्यों? क्योंकि उस किशमिश में सॉल्ट कॉन्सेंट्रेशन ज़्यादा होता है, नमक की मात्रा ज़्यादा होती है। सॉल्ट्स जो होते हैं, सॉल्ट्स क्या होते हैं हमारे, सॉल्ट्स जो होते हैं, सॉल्ट्स क्या होते हैं हमारे, सोडियम होता है, क्लोराइड होता है, पोटेशियम होता है, इन सब की मात्रा क्या है हमारी किशमिश में ज़्यादा होती है, राइट। या फिर हम क्या बोल सकते हैं, शुगर्स जो होती है उसकी मात्रा जब किस में ज़्यादा है, शुगर में ज़्यादा है, तो पानी क्या करती है, पानी अंदर चली जाती है। पाना, पानी क्या करता है, पानी किशमिश के अंदर चला जाता है और किशमिश क्या हो जाती है, फूल के कुप्पा हो जाती है। और कुछ किशमिश तो क्या होती है, फट भी जाती है, क्रैक भी हो जाती है। क्या हो जाती है, क्रैक भी हो जाती है। क्यों? क्योंकि सेल बर्स्ट हो जाता है, उसमें उसकी वॉल्यूम से ज़्यादा क्या चला जाता है, कैपेसिटी से ज़्यादा उसमें पानी चला जाता है। ऐसे कंडीशन को, ऐसे कंडीशन को जहाँ पे सेल क्या हो रहा है, मोटा हो रहा है, उस कंडीशन को या उस सोल्यूशन को हम कहते हैं हाइपोटोनिक सोल्यूशन। क्या बोलते हैं, हाइपोटोनिक सोल्यूशन बोलते हैं। इतनी बात समझ आ गई? इतनी बात समझ आई कि नहीं आई? ये हो गई हमारी दूसरी कंडीशन। तीसरी कंडीशन हमारी होती है जब क्या होता है, हमारे पास सेल होता है, राइट। अब सेल में क्या है, इस सेल में सॉल्ट की कॉन्सेंट्रेशन अंदर, अंदर की तुलना में बाहर ज़्यादा है। क्या है, अंदर की तुलना में बाहर ज़्यादा है, सॉल्ट की मात्रा अंदर की तुलना में बाहर ज़्यादा है, है बाहर ज़्यादा। और क्या है, जो पानी है हमारा वो हमारे पास अंदर बहुत सारा है, सेल के अंदर काफ़ी सारा वाटर है, राइट। और जबकि बाहर काफ़ी कम वाटर है, बाहर क्या है, काफ़ी कम वाटर है। तो एक बार सॉल्ट कॉन्सेंट्रेशन लिख रहे हैं यहाँ पे, सॉल्ट कॉन्सेंट्रेशन सॉल्ट कॉन्सेंट्रेशन किसका, सेल का कम है as compare to salt concentration किसका, आउटसाइड वाटर का ज़्यादा है, तो पानी कहाँ से कहाँ मूव करेगा, पानी मूव करेगा फ्रॉम हायर टू लोअर, मतलब पानी सेल के अंदर से कहाँ आ जाएगा, बाहर आने लगेगा। अब जब पानी बलून में से या सेल में से बाहर आने लगेगा तो थोड़ी देर में सेल क्या हो जाएगा, पिचक जाएगा। थोड़ी देर में सेल क्या होएगा, पिचक जाएगा। क्यों पिचक जाएगा? क्योंकि उसके अंदर का सारा पानी कहाँ चला गया, बाहर चला गया। क्या होगा, सेल विल श्रिंक. सेल क्या होगा, पिचक जाएगा, सेल श्रिंक्स। तो जिस सोल्यूशन में जाके, जिस सोल्यूशन में जाके सेल पिचक जाए उसको हम क्या बोलेंगे, उस सोल्यूशन को हम बोलते हैं हाइपरटोनिक सोल्यूशन। क्या बोलते हैं, हाइपरटोनिक सोल्यूशन। ठीक है, ये डायग्राम उम्मीद करती हूँ आपने अपनी कॉपीज में, नोटबुक्स में बना लिए होंगे। तो जिस सोल्यूशन में सेल क्या हो जाता है, पिचक जाता है, श्रिंक हो जाता है, उस सोल्यूशन को हम क्या बोल रहे हैं, हाइपरटोनिक सोल्यूशन बोल रहे हैं। क्या बोल रहे हैं, हाइपरटोनिक सोल्यूशन बोल रहे हैं। इतनी बात समझ आ गई तीनों। तो हमने तीन तरीके के सोल्यूशंस पढ़े, isotonic solution, hypotonic solution and hypertonic solution. ठीक है, इतनी बात हो गई। ऑस्मो रेगुलेशन यही होता है कि कैसे तुम अपने शरीर के अंदर के सॉल्ट के और पानी की मात्रा को बैलेंस कर रहे हो। ठीक है, तो ये तीन तरीके थे। अब अभी तक हमने किसके बारे में पढ़ा, अभी तक हमने एक सिंगल सेल के बारे में पढ़ा। अब यही चीज़ हम किसके बारे में पढ़ने वाले हैं, यही चीज़ हम पढ़ने वाले हैं जानवरों के बारे में। तो इसके पहले हम क्या करेंगे, इसके पहले हम कुछ जानवरों के बारे में पढ़ते हैं कि जानवर अपने शरीर की जब मात्रा सॉल्ट और नमक की बैलेंस करते हैं तो वो कौन-कौन से जानवर होते हैं। तो कुछ जानवर ऐसे होते हैं, कुछ जानवर ऐसे होते हैं, ये तो थोड़ी टेढ़ी बन गई, ठीक है, इसको सीधा बनाते हैं। चलो, कुछ जानवर ऐसे होते हैं, ये ग्राफ बना रहे हैं अपन, राइट, ठीक है। अब इस एक्स एक्सिस पे और यहाँ वाई एक्सिस पे, एक्स एक्सिस पे हम लिख रहे हैं एक्सटर्नल ऑस्मोलैरिटी, मतलब क्या है, शरीर के बाहर की ऑस्मोलैरिटी, और ये है इंटरनल ऑस्मोलैरिटी, मतलब जानवर के शरीर के अंदर का कॉन्सेंट्रेशन किसका, पानी और सॉल्ट्स का। अब यहाँ क्या हो रहा है, जैसे ही बाहर की ऑस्मोलैरिटी बढ़ रही है, जैसे ही बाहर की ऑस्मोलैरिटी बढ़, बढ़ रही है, ये क्या होगा, मिली ऑस्मोल होगा।
ठीक है, जैसे ही बाहर की क्या बढ़ रही है, ऑस्मोलैरिटी बढ़ रही है, वैसे ही जानवर क्या कर रहा है, जानवर अपने अंदर की ऑस्मोलैरिटी को भी बढ़ा रहा है। मतलब बाहर की जो ऑस्मोलैरिटी है, बाहर की जो क्या है ऑस्मोलैरिटी है, उससे क्या कर रहा है, मैच करने की कोशिश कर रहा है। मतलब क्या हुआ, बाहर की ऑस्मोलैरिटी बढ़ी तो जानवर ने क्या करा, अपने शरीर की ऑस्मोलैरिटी को भी बदल लिया। फिर बाहर की ऑस्मोलैरिटी फिर से बढ़ी, यहाँ पे ऑस्मोलैरिटी अभी ये थी, इस जगह पे थी, राइट। अब बाहर की ऑस्मोलैरिटी क्या हुई, चेंज हुई, बाहर की ऑस्मोलैरिटी क्या हुई, चेंज हुई, राइट, क्या हुई, चेंज हुई। तो वैसे ही जानवर ने क्या किया, वैसे ही जानवर ने क्या किया, अपने अंदर की भी ऑस्मोलैरिटी को चेंज कर लिया। फिर जैसे ही बाहर की ऑस्मोलैरिटी चेंज हुई, फिर जैसे ही बाहर की ऑस्मोलैरिटी चेंज हुई, वैसे ही जानवर ने क्या कर लिया, अपने अंदर की ऑस्मोलैरिटी को बदल लिया। तो जब जानवर बार बार बाहर की ऑस्मोलैरिटी के हिसाब से अपने अंदर की ऑस्मोलैरिटी को बदल रहा है, ऐसे जानवरों को या ऐसे जीवों को हम क्या बोलते हैं, ऐसे जीवों को हम क्या बोलते हैं, ऐसे जीवों को हम बोलते हैं ऑस्मो कॉन्फॉर्मर्स। क्या बोलते हैं, ऑस्मो कॉन्फॉर्मर्स बोलते हैं। ठीक है, क्या बोलते हैं, ऑस्मो कॉन्फॉर्मर्स बोलते हैं। अब उदाहरण के लिए आपके पास क्या है, सबसे पहले तो सारे क्या है, इनवर्टिब्रेट्स हैं। सारे जो भी इनवर्टिब्रेट्स हैं वो कैसे हैं, वो हमारे ऑस्मोकॉन्फॉर्मर्स हैं। बाहर की ऑस्मोलैरिटी के हिसाब से अंदर की ऑस्मोलैरिटी चेंज करते हैं। और वर्टिब्रेट्स में दो एक्सेप्शंस है। वर्टिब्रेट्स में क्या है, एक्सेप्शंस हैं, कौन कौन से, Myxine and hagfish. Myxine and hagfish दो ऐसे जीव हैं जो भी क्या है, ऑस्मोकॉन्फॉर्मर्स है। क्या है, ऑस्मोकॉन्फॉर्मर्स है। ठीक है, अब एक अलग तरीके के जानवर होते हैं जो क्या करते हैं, राइट, जो क्या करते हैं, अपनी ऑस्मोलैरिटी को, यहाँ पर क्या है, एक्स पे एक्सटर्नल, वाई पे इंटरनल, इंटरनल ऑस्मोलैरिटी, यहाँ पे क्या है, एक्सटर्नल ऑस्मोलैरिटी। ठीक है, इतनी बात समझ आ गई। ठीक है, अब क्या हो रहा है, ये वाले जो जीव है ये क्या कर रहे हैं, इन्होंने बनाया है स्ट्रेट ग्राफ। क्या बनाया है इन्होंने, स्ट्रेट ग्राफ बनाया है। मतलब कि इनके पास इतनी हिम्मत है, इतनी ताकत है कि एक्सटर्नल ऑस्मोलैरिटी कितनी ही बदल जाए, एक्सटर्नल ऑस्मोलैरिटी चाहे बढ़ती चली जाए, इनकी इंटरनल ऑस्मोलैरिटी उतनी की उतनी ही रहेगी। मतलब बाहर चाहे आंधी आ जाए, तूफान आ जाए, ये अपनी ऑस्मोलैरिटी को कभी भी बदलेंगे नहीं।
ऐसी ऑस्मोलैरिटी को मेंटेन रखने के लिए इनको क्या चाहिए होती है? काफ़ी एनर्जी भी लगती है। क्या लगती है? काफ़ी एनर्जी का कंजम्पशन भी होता है। और जो जानवर अपनी इंटरनल ऑस्मोलैरिटी एक्सटर्नल ऑस्मोलैरिटी के हिसाब से नहीं बदलते हैं उनको क्या बोलते हैं? ऑस्मो रेगुलेटर्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं? ऑस्मो रेगुलेटर्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं? ऑस्मो रेगुलेटर्स बोलते हैं। और कौन से ऑस्मो रेगुलेटर्स होते हैं? All vertebrates, all vertebrates, all right, except कौन आएगा इसमें एक्सेप्शन? एक्सेप्ट हमने दो पढ़े ना, मिक्सीन, क्योंकि मिक्सीन क्या है और हैगफिश क्या है, ये तो ऑस्मो कॉन्फॉर्मर्स है। क्या है ये? ऑस्मो कॉन्फॉर्मर्स है। सो ऑस्मो रेगुलेटर्स कौन है? ऑल वर्टिब्रेट, पर कौन नहीं है? मिक्सीन नहीं है और हैगफिश नहीं है। ठीक है, ये सब क्या है? ऑस्मो रेगुलेटर्स है, राइट। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। तो अब तीसरे तरीके के एक जीव और होते हैं, तीसरे तरीके के एक जीव और होते हैं जो कि क्या करते हैं, जो कि शुरुआत में तो, जो कि शुरुआत में तो कैसा बिहेव करते हैं, शुरुआत में कैसा बिहेव करते हैं, इंटरनल ऑस्मोलैरिटी, एक्सटर्नल ऑस्मोलैरिटी, जो कि शुरुआत में कैसा बिहेव करते हैं, ऑस्मो कॉन्फॉर्मर जैसा, लेकिन बाद में कैसे हो जाते हैं, ऑस्मो रेगुलेटर जैसा। मतलब कि शुरुआत में तो वो क्या करेंगे, पूरी कोशिश करेंगे कि अपनी, अपनी किसको, अपनी ऑस्मो रेगुलरिटी को, इंटरनल ऑस्मोलैरिटी को क्या करेंगे, अपनी इंटरनल ऑस्मोलैरिटी को बाहर की ऑस्मोलैरिटी से मैच करने की कोशिश करेंगे। मतलब अगर बाहर की बढ़ती गई, मतलब अगर क्या हुआ, बाहर की बढ़ती गई ऑस्मोलैरिटी, तो वो क्या करेंगे, अपनी अंदर की बढ़ाएंगे। बाहर की ऑस्मोलैरिटी बढ़ रही है तो वो अपनी अंदर की भी बढ़ाएंगे। लेकिन एक पॉइंट पे वो क्या करेंगे, एक पॉइंट पे वो आके अपनी ऑस्मो, इंटरनल ऑस्मोलैरिटी को चेंज करना बंद कर देंगे। ऐसे, ऐसे जानवरों को हम क्या कहते हैं, ऐसे जानवरों को हम बोलते हैं पार्शियल ऑस्मो कॉन्फॉर्मर्स। क्या बोलते हैं? पार्शियल ऑस्मो कॉन्फॉर्मर्स बोलते हैं। और कौन आते हैं इनमें? इनमें आते हैं सारे इलाज्मोब्रांक्स। कौन आते हैं? सारे इलाज्मोब्रैंक्स आते हैं, right. For example, for example कौन है इसमें? शार्क्स, जो हमारी क्या होती है, शार्क्स होती हैं। और हमारी रेज जो कौन होती है, इलेक्ट्रिक रेज होती हैं, वो हमारी क्या होती हैं, पार्शियल ऑस्मो कॉन्फॉर्मर्स होती हैं। ठीक है, इतनी बातें समझ आ गई। अब हम देखते हैं कि कैसे ये दो तरह की मछलियां हैं, कैसे ये दो तरह की मछलियां अपने जो आसपास का पर्यावरण है, जो आसपास का उनका क्या है, वाटर है, उसको कैसे वो रेगुलेट करती हैं, उसको क्या करती हैं, उसको कैसे वो रेगुलेट करती हैं। तो फ्रेश वाटर वाली मछली को देख लेते हैं। तो फ्रेश वाटर वाली मछली कैसी हुई? हमारी किशमिश जैसी। मतलब फ्रेश वाटर क्या है? फ्रेश वाटर is सादा पानी। क्या है? सादा पानी है। अब सादे पानी में क्या होगा? सॉल्ट नहीं है। क्या है? सॉल्ट नहीं तो नहीं है, पर क्या है? सॉल्ट बहुत कम है और क्या है? वाटर बहुत ज़्यादा है, वाटर का कॉन्सेंट्रेशन ज़्यादा है। जबकि इस फिश में क्या है? सॉल्ट का कॉन्सेंट्रेशन ज़्यादा है, आयंस का कॉन्सेंट्रेशन ज़्यादा है और पानी का कॉन्सेंट्रेशन कम है। तो क्या होगा? बाहर से सारा पानी कहाँ आने लगेगा? अंदर आने लगेगा। क्या होगा? पानी अंदर आने लगेगा। अब पानी अंदर आ रहा है तो क्या होगा? ये मछली फूल कर क्या हो जाएगी? कुप्पा हो जाएगी। अब ऐसे फूलने से अगर इसमें ज़्यादा पानी भर गया तो क्या होगा? ये तो फट जाएगी ना। तो इसके तो किस पे, इसके लिए ये जानलेवा हो गया, इसके तो सर्वाइवल पे बात हो गई, इसके तो जीने मरने की बात हो गई। अब भैया ये बहुत दुखी हो गई। तो इसने क्या दिमाग चलाया कि मैं ऐसा करती हूँ कि भाई मेरे अंदर पानी आ रहा है तो जो पानी आ रहा है मैं उसको बाहर निकाल देती हूँ ना, जो पानी आ रहा है उसको मैं बाहर निकाल देती हूँ। तो ये क्या करती है, जो अपना यूरिन बनाती है, जो अपना मूत्र बनाती है, वो ये कैसा बनाती है? डाइल्यूट बनाती है। मतलब उसके मूत्र में किसका, जो यूरिन है, यूरिन को क्या बनाएगी? ये डाइल्यूट बनाएगी। क्या बनाएगी? डाइल्यूट बनाएगी। और डाइल्यूट बनाने में क्या होगा, जो पानी की मात्रा होगी वो उसमें ज़्यादा रखेगी और सॉल्ट की मात्रा को कम रखेगी। सॉल्ट की मात्रा को क्या करेगी? कम रखेगी। ठीक है, अब क्या है, सॉल्ट निकालने के साथ साथ में ये पानी को ज़्यादा निकाल रही है, साथ ही में ये और क्या करेगी, अपनी स्किन के थ्रू, स्किन के थ्रू क्या करेगी, लूज करेगी आयंस। आयंस को क्या करेगी, ये बाहर निकालती जाएगी ताकि इसके अंदर जो पानी आ रहा है वो क्या हो जाए, कम हो जाए। ये तो किसका काम हुआ, फ्रेश वाटर वाली मछली का काम हुआ या फ्रेश वाटर में रहने वाले जीवों का काम हुआ। अब दूसरी तरफ आते हैं वो जीव जो मरीन वाटर में रहते हैं। तो ये जो फ्रेश वाटर में रहते हैं उनकी कंडीशन कैसी हुई, जो फ्रेश वाटर में रहते हैं वो क्योंकि फूल के कुप्पा हो रहे हैं तो हाइपो पो मोटे हो रहे हैं, तो कैसा सोल्यूशन है, हाइपोटोनिक सोल्यूशन है। लेकिन जो मरीन वाटर में है उनकी सिचुएशन कैसी है, हाइपरटोनिक सोल्यूशन में रहते हैं। मतलब जो बाहर का जो पानी है उसमें सॉल्ट की कॉन्सेंट्रेशन क्या है, बहुत ज़्यादा है, और वाटर की कॉन्सेंट्रेशन क्या है, काफ़ी कम है। तो क्या होगा, ऑस्मोलैरिटी मेंटेन करने के लिए पानी धीरे धीरे कहाँ जाएगा, जीव के शरीर से बाहर जाएगा। पानी धीरे धीरे जीव के शरीर से बाहर जाएगा। तो अब जब जीव के शरीर से बाहर जाएगा तो मछली तो क्या होगी, उसका पानी जाता जा रहा है तो वो पिचकती जाएगी, पिचकती जाएगी तो मछली को तो टेंशन हो जाएगी कि भाई अगर मेरे शरीर से सारा पानी बाहर चला गया तो मैं तो मर जाऊंगी, फिर से इसके जीने मरने की बात आ गई। तो अब ये क्या करेगी कि बाहर का जो पानी है उस पानी को क्या करेगी, पी लेगी। तो आप अपने जो पानी आपका जाता जा रहा है शरीर से बाहर, उसके लॉस को कवर अप करने के लिए क्या करोगे, ड्रिंक वाटर करोगे। मतलब क्या करोगे, पानी पी लोगे, ड्रिंक वाटर। ठीक है, क्या करा आपने, ड्रिंक कर लिया वाटर। और दूसरा क्या कर सकते हो, जैसे कि ये वाली मछली क्या बना रही थी, डाइल्यूट यूरिन बना रही थी, तो ये मछली कहेगी कि भाई मेरे शरीर में इस समय तो वैसे ही पानी बाहर निकलता जा रहा है, अगर मैंने पेशाब में भी पानी बाहर भेज दिया तो मैं तो पूरा का पूरा ख़त्म हो जाऊंगी। तो ये क्या करती है, पेशाब में कम से कम पानी देती है। मतलब जो इसका यूरिन है वो कैसा है, कॉन्सेंट्रेटेड यूरिन है। मतलब कॉन्सेंट्रेटेड यूरिन मतलब पानी की मात्रा बिल्कुल कम, पानी की मात्रा बिल्कुल कम, और उसमें क्या होंगे, जो सॉल्ट्स होंगे या मेटाबॉलिक वेस्ट होगा वो ज़्यादा होगा। तो ये दोनों की बातें आपको समझ आई कि नहीं आई? ये दोनों की बातें समझ आई, ठीक है। अब दूसरा क्या है, दूसरा हमारे पास कुछ ऐसे जानवर हैं जैसे कि हमारे पास है एक, उससे पहले कैंगरू रैट से पहले अब हम पढ़ रहे हैं, अभी तक हमने क्या किया है, अभी तक हमने ये पढ़ा था अक्वेटिक एनवायरनमेंट। अब हम देख लेते हैं जो जानवर कहाँ रहते हैं, जैसे कि हम, जो जानवर कहाँ रहते हैं, टेरेस्ट्रियल एनवायरनमेंट में रहते हैं, मतलब कहाँ रहते हैं, लैंड पे, ज़मीन पे रहते हैं। उनको तो क्या होता है, बहुत ज़्यादा हार्श एनवायरनमेंट होता है, बहुत ज़्यादा क्या होता है, हार्श एनवायरनमेंट होता है, सूखा बहुत ज़्यादा होता है। क्या होता है, सूखा बहुत ज़्यादा होता है। हवा कैसी होती है, जो एयर होती है वो ड्राई होती है। तो यहाँ पर क्या होता है, डीहाइड्रेशन। डिहाइड्रेशन मतलब शरीर से पानी क्या होता है, भाप की तरह बन बन के बाहर निकलने लगता है। किस तरीके से डिहाइड्रेशन होता है, स्वेट के फॉर्म में डिहाइड्रेशन होता है। किसके तरीके से, स्वेट, पानी क्या हो रहा है, पसीने के तरीके से क्या हो रहा है, बाहर जा रहा है, पसीने में बाहर जा रहा है वाटर वेपर बन के। तो ये क्या करेंगे, ये जो इन ये जो एनिमल्स हैं, फॉर एग्जाम्पल जैसे कि मच्छरों में हम बात करते हैं कॉकरोच की, तो ये क्या करेगा, इसका एक तरीका ये होगा कि अपने शरीर से जो पानी इसका जा रहा है उसको कम कर ले। कैसे कर लेगा, तो ये इसकी स्किन किसकी बनी हुई होती है, इसकी स्किन जो होती है वो काइटिन की बनी हुई होती है। क्या बनी हुई होती है, क्यूटिकल जो होती है वो काइटिन की बनी हुई होती है। तो पानी का जो भाप बन के बाहर निकलना है वो रुक जाएगा। दूसरा ये क्या करेगा, कॉन्सेंट्रेटेड यूरिन बनाएगा। यूरिन कैसा देगा, ये सॉलिड यूरिन देगा।
मतलब उसमें बिल्कुल भी पानी नहीं होगा। कौन सा यूरिन, इसका क्या है? नाइट्रोजनस वेस्ट, यूरिक एसिड है, जिसको क्या चाहिए? बिल्कुल ही कम पानी चाहिए या चाहिए ही नहीं, क्योंकि ये पानी में डिसॉल्व होता ही नहीं है। तो दो तरीके के ये हो गए। या फिर जैसे कि हम हैं जो ह्यूमंस हैं, हम ह्यूमंस की स्किन में क्या है, हम ह्यूमंस की स्किन में क्या है, जो हमारी जो हमारी स्किन है उसकी जो टॉप लेयर है वो किसकी है? कंपाउंड एपिथेलियम की है। किसकी है? कंपाउंड एपिथेलियम है। और इस कंपाउंड एपिथेलियम में क्या है? कीराटिन है, जो कि क्या करता है, वेस्ट को कैसा, सॉरी वाटर वेपर को बाहर शरीर के कम रोक, रोकता है कि बाहर लॉस कम हो वाटर वेपर का, राइट। क्या हो, बाहर लॉस वाटर वेपर का कम हो। साथ ही में हम क्या करते हैं, ड्रिंक करते हैं वाटर। क्या करते हैं, पानी की कमी को पूरा करने के लिए क्या करते हैं हम, पानी पीते हैं, ठीक है, राइट। अब इसके अलावा हमारे पास दो बहुत ही बेहतरीन जानवर हैं, जिसमें से एक है कंगारू रैट। क्या है? कंगारू रैट है। ये जो रैट है ये कभी भी नेवर, कभी भी क्या नहीं करता, पानी नहीं पीता। क्या नहीं करता? पानी कभी नहीं पीता, नेवर ड्रिंक वाटर। और फिर भी ये सरवाइव करता है, फिर भी ये जीता है, राइट। ये क्या है? कैंगरू रैट डेजर्ट्स में रहता है, कभी पानी नहीं पीता है। और इसका तरीका क्या है धूप से बचने का? नॉक्टर्नल है, रात को एक्टिव रहता है। कैसा रहता है? रात को एक्टिव रहता है। और ये क्या है, इसके पास नेजल काउंटर करंट मैकेनिज्म है, मतलब जब हम सांस बाहर छोड़ते हैं, जब हम सांस बाहर छोड़ते हैं उसके साथ में हमारे बाहर क्या जाती है, वाटर वेपर, भाप जाती है, नमी बाहर जाती है। तो इस नमी को बाहर जाने से रोकने से ये क्या करता है, बाहर जाने से ये रोकता है। कैसे रोकता है? मान लो कि हमारे जो नाक है, ठीक है, ये नाक है, राइट, ये क्या है, नाक है। अब इसमें से क्या है, इसमें से हमारी जो गैस है या हम एयर है वो क्या जा रही है, बाहर जा रही है। क्या जा रही है, बाहर जा रही है, राइट। और इस गैस के साथ में, इस एयर के साथ में वाटर भी बाहर जा रहा है। किस तरीके से? भाप के फॉर्म में। अब यहाँ पर इस रैट में क्या होता है, यहाँ पर ब्लड वेसल्स होते हैं जिसमें क्या होता है, कोल्ड ब्लड होता है। क्या होता है, कोल्ड ब्लड होता है। तो कोल्ड ब्लड जैसे जो वाटर वेपर जा रही है, ये वाटर वेपर जब इस क्लोज ब्लड के कांटेक्ट में आता है, जब क्या होता है, वाटर वेपर ठंडी खून की नलियों के कांटेक्ट में आता है तो वाटर का क्या होता है, कंडेंसेशन हो जाता है।
और जो पानी है वो वाटर वेपर पानी बन जाती है। जो वाटर क्या है, वेपर है, वो किसमें कन्वर्ट हो जाती है, वाटर में कन्वर्ट हो जाती है। और वाटर कहाँ आ जाता है, वापस से ब्लड वेसल्स में आ जाता है। तो इससे क्या होता है, इसने अपने डिहाइड्रेशन को, क्या है, जो वाटर लॉस हो रहा था, डिहाइड्रेशन को क्या कर दिया, कम कर दिया या नलिफाई कर दिया, ठीक है। इसके अलावा हमारे पास एक और है ऑन कैमल है, एक जीव और कौन है, कैमल है, जो एक ही टाइम में 80 लीटर पानी पी लेता है। क्या ड्रिंक कर लेता है, 80 लीटर पानी पी लेता है। अपने शरीर के टिश्यूज में वाटर को स्टोर करता है। टिश्यूज में क्या करता है, वाटर को स्टोर करता है, राइट। क्या करता है, वाटर को स्टोर करता है, साथ ही फूड को स्टोर करता है। और क्या करता है, कॉन्सेंट्रेटेड यूरिन, कॉन्सेंट्रेटेड यूरिन साथ में कॉन्सेंट्रेटेड स्टूल या फीसेस को रिलीज करता है। तो ये दो जानवर बहुत ही इंटरेस्टिंग जानवर हैं और पढ़ने लायक है, राइट। अब हम बढ़ते हैं आगे। ये क्या है, वही हाइपरटोनिक, आइसोटोनिक और हाइपोटोनिक सोल्यूशन है। हाइपोटोनिक में क्या होगा, हाइपरटोनिक में बाहर सॉल्ट का कॉन्सेंट्रेशन ज़्यादा है, जो बाहर है यहाँ पे सॉल्ट का कॉन्सेंट्रेशन ज़्यादा है, और सेल्स में क्या होगा, सॉल्ट का कॉन्सेंट्रेशन कम होगा और वाटर का कॉन्सेंट्रेशन सेल्स में ज़्यादा होगा। तो सेल्स में से पानी बाहर आएगा और सेल्स क्या हो जाएंगे, सेल्स श्रिंक हो जाएंगे। किसमें, हाइपरटोनिक सोल्यूशन में। आइसोटोनिक सोल्यूशन में तो क्या नो इफेक्ट होगा क्योंकि ऑस्मोरेगुलरिटी मेंटेन्ड है, राइट। हाइपोटोनिक में क्या होगा, हाइपोटोनिक में सॉल्ट का कॉन्सेंट्रेशन सेल में ज़्यादा होगा, बाहर जो सॉल्ट का कॉन्सेंट्रेशन होगा वो कम होगा, लेकिन बाहर पानी का कॉन्सेंट्रेशन क्या होगा, बहुत ज़्यादा होगा, जबकि सेल में वाटर का कॉन्सेंट्रेशन कम होगा। So high concentration to low concentration cell में पानी भरेगा, सेल क्या करेगा, स्वेल अप करेगा, सेल क्या करेगा, सूज जाएगा। और सेल के सूजने की वजह से कई बार क्या होता है, सेल्स में बहुत ज़्यादा पानी आने की वजह से सेल क्या हो जाता है, सेल बर्स्ट भी हो जाता है। ऐसे सोल्यूशन को हमने क्या बोला है, हाइपरटोन, हाइपोटोनिक सोल्यूशन। हाइपो मतलब सेल फूल रहा है, पो मोटा हो रहा है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम आए हैं नाइट्रोजनस वेस्ट मटेरियल्स पे। तो नाइट्रोजनस वेस्ट मटेरियल्स की अगर हम बात करें तो दो तरह के नाइट्रोजनस वेस्ट मटेरियल्स हो सकते हैं, राइट। तो पहला है नाइट्रोजनस वेस्ट में, नाइट्रोजीनस वेस्ट, नाइट्रोजीनस वेस्ट में दो तरीके के हमारे पास क्या होते हैं, वेस्ट मटेरियल्स होते हैं, राइट। नाइट्रोजीनस वेस्ट, इनमें दो ग्रुप्स होते हैं। एक होता है मेजर वेस्ट, कौन सा, एक होता है मेजर नाइट्रोजनस वेस्ट और एक होता है माइनर नाइट्रोजनस वेस्ट। क्या? Minor nitrogenous waste, right. जो मेजर नाइट्रोजनस वेस्ट है, जो मेजर नाइट्रोजनस वेस्ट है उसमें आएगा सबसे पहले अमोनिया। क्या आएगा? अमोनिया। उसके बाद आएगा यूरिया और उसके बाद आएगा यूरिक एसिड, ठीक है। अमोनिया क्या है? अमोनिया इज हाईली टॉक्सिक, बहुत ज्यादा जहरीला है और हाईली सॉल्यूबल इन वाटर। कैसा है? पानी में फटाफट घुल जाता है। तो क्या होगा, इसको बहुत ज्यादा पानी चाहिए, बहुत ज्यादा वाटर चाहिए फॉर रिमूवल। एक तो पहले तो क्या है, जहरीला है बहुत ज्यादा और सॉल्यूबल भी है वाटर में, तो अमोनिया को रिलीज करने के लिए क्या चाहिए? बहुत ज्यादा वाटर चाहिए। यूरिया जो है, यूरिया जो है वो कम टॉक्सिक है, जो यूरिया है वो कम टॉक्सिक है और उसको थोड़ा बहुत पानी चाहिए, इसलिए शरीर में उसको कुछ टाइम रख सकते हैं, लेकिन अमोनिया को शरीर में रखना हम अफोर्ड नहीं कर सकते। और यूरिक एसिड क्या है? लीस्ट टॉक्सिक है, सबसे कम टॉक्सिक है और बहुत ही कम पानी चाहिए इसको, राइट। और ये क्या है? सॉल्यूबल भी नहीं होता, इनसॉल्यूबल इन वाटर, मतलब पानी में नहीं घुलता ये, इनसॉल्यूबल इन वाटर। इसको आप शरीर में थोड़े टाइम के लिए रख सकते हो, ठीक है। तो अगर हम टॉक्सिसिटी देखें तो नीचे से अगर हम बढ़ते हुए जाएंगे, क्या करेंगे, अगर नीचे से हम बढ़ते हुए गए तो हमारी टॉक्सिसिटी ऊपर बढ़ते हुए क्या हो रही है, ज़्यादा हो रही है। मतलब सबसे ज़्यादा टॉक्सिक कौन है हमारा? अमोनिया है। सबसे ज़्यादा टॉक्सिक कौन है? अमोनिया है। और क्योंकि इसको पानी बहुत ज़्यादा चाहिए तो ये कौन से जानवरों में होगा जो क्या कर सकते हैं, अपना यूरिन डाइल्यूट कर सकते हैं। जैसे कि इनमें किनमें मिलेगा? अक्वेटिक एनिमल्स में मिलेगा। कहाँ मिलेगा? अक्वेटिक एनिमल्स में, ठीक है। अब अगर हम माइनर नाइट्रोजनस वेस्ट की बात करें तो माइनर में आते हैं अमाइनो एसिड्स, जो जीव एक्सेस ऑफ अमाइनो एसिड्स को रिलीज करते हैं बाहर। दूसरा आता है गुआनिन, जैसे कि जो क्या होते हैं, गुआनोटेलिक होते हैं, मतलब स्पाइडर्स। क्या होते हैं? स्पाइडर्स होते हैं। मकड़ियाँ जो होती हैं वो क्या रिलीज करती हैं? गुआनिन रिलीज करती हैं। तो ये क्या है? दो नाइट्रोजनस वेस्ट है, major nitrogenous waste, minor nitrogenous waste. Major में कौन कौन आ रहा है? Ammonia, urea and uric acid. और माइनर में कौन सा आ रहा है? Amino acid and guano guanine आ रहा है, राइट। चलिए, so depending upon the excretory product animals पांच तरीके के होते हैं, क्योंकि क्या है, पांच तरीके के नाइट्रोजनस वेस्ट हैं, तो पांच तरीके की ही अलग अलग तरीके के एनिमल्स होंगे, राइट। अब इनमें से क्या है, इनमें से जो नाइट्रोजनस वेस्ट सब्सटेंसेस है कौन कौन से हैं? अमोनिया है, यूरिया है, यूरिक एसिड है, राइट। एंड ये किससे बनते हैं? जो हमने ये देखा कि जो हमारा नाइट्रोजनस वेस्ट ये बन रहे हैं, ये किससे बन रहे हैं? मेटाबॉलिक वेस्ट हमने इनको बोला। क्या बोला हमने इनको? हमने इनको बोला मेटाबॉलिक वेस्ट। जो नाइट्रोजनस वेस्ट है हमारा, उसको हमने क्या बोला? मेटाबॉलिक वेस्ट बोला। मेटाबॉलिक वेस्ट बोलना मतलब ये क्या है, जब फूड से क्या हो रहा है, ऑक्सीडेशन हो रहा है, तब ये वेस्ट हमारे को मिल रहा है। मतलब उन फूड का ऑक्सीडेशन जिसमें क्या है, नाइट्रोजन है। क्या कार्बोहाइड्रेट्स में नाइट्रोजन है? कार्बोहाइड्रेट्स तो C six H twelve O six या इसके क्या होते हैं, पॉलीमर्स होते हैं। तो कार्बोहाइड्रेट के ऑक्सीडेशन से तो हमारे को नाइट्रोजनस वेस्ट नहीं मिलता। क्या फैट से मिलता है? फैट्स में भी नाइट्रोजन कंटेंट नहीं होता, लेकिन जो प्रोटीन्स होते हैं उनमें क्या होता है, अमाइनो ग्रुप होता है। क्या होता है? अमाइनो ग्रुप होता है, मतलब एन एच टू ग्रुप होता है। जब आप प्रोटीन से या अमाइनो एसिड से एन एच टू ग्रुप हटाते हो तो क्या निकलता है, नाइट्रोजनस वेस्ट निकलता है। साथ ही में हमारे पास एक और कौन से होते हैं, न्यूक्लिक एसिड्स। न्यूक्लिक एसिड्स में क्या क्या होता है, एक शुगर होती है, शुगर में नहीं होता नाइट्रोजन। एक क्या होता है, एक हमारे पास फॉस्फेट होता है, साथ ही में हमारे पास क्या होता है, एक नाइट्रोजनस वेस्ट। तो किस किस से, किस किस के ऑक्सीडेशन से या किस किस के मेटाबॉलिज्म से हमारे को नाइट्रोजन मिलता है? सबसे ज़्यादा हमारे को मिलता है प्रोटीन से, उसके बाद हमारे को किससे मिलता है, न्यूक्लिक एसिड से। दो जगह से हमारे को नाइट्रोजन मिल सकता है, एक हमारे को मिलता है प्रोटीन से, दूसरा हमारे को मिलता है न्यूक्लिक एसिड से। इनके मेटाबॉलिज्म से हमारे को क्या मिल रहा है, नाइट्रोजनस या नाइट्रोजन मिल रहा है, अमोनिया मिल रहा है, जिससे वेस्ट बन रहा है, राइट। सो अमोनिया क्या है, सबसे ज़्यादा टॉक्सिक है, उसके बाद यूरिया और यूरिक एसिड, यूरिक एसिड सबसे कम टॉक्सिक है। अब कह रहे हैं कि अमाइनो एसिड हटाने की ज़रूरत क्या है, अमाइनो एसिड में से, अमाइनो एसिड में से अमाइनो ग्रुप हटाने की ज़रूरत क्या है, ये क्यों हटा रहे हैं? क्योंकि जब हम क्या करेंगे, प्रोटीन्स में से, प्रोटीन्स का क्या होगा, एनिमल बॉडी क्या कर सकती है, फैट्स और कार्बोहाइड्रेट्स को स्टोर कर सकती है, लेकिन प्रोटीन्स काफ़ी कॉम्प्लेक्स और हैवी होते हैं, इसलिए इनको स्टोर करना मुश्किल होता है। तो इसको आसानी से स्टोर करने के लिए ये किस में कन्वर्ट होते हैं, फैट्स में और कार्बोहाइड्रेट्स में। अब ये करने के लिए, ये करने के लिए इनमें से क्या हटाना पड़ता है, अमोनिया ग्रुप हटाना पड़ता है और अमी सॉरी अमाइनो ग्रुप हटाना पड़ता है। और अमाइनो ग्रुप हटाते ही क्या बन जाता है, ऑर्गेनिक एसिड बन जाता है। क्या बन जाता है, ऑर्गेनिक एसिड, जिसको किस में कन्वर्ट कर दिया जाता है, फैट्स में या कार्ब्स में। और अमाइनो ग्रुप से क्या बनता है, अमोनिया बनता है।
क्या बनता है? Ammonia, urea and uric acid बनता है, राइट। सो इन तीनों को हमारे को शरीर से बाहर निकालना पड़ता है क्योंकि अमोनिया बहुत ज़्यादा टॉक्सिक होता है, पानी में सॉल्यूबल होता है, इसलिए उसको शरीर से बाहर निकालना अत्यंत आवश्यक है, राइट। सो इमीडिएटली ये क्या नहीं हो सकते, यूटिलाइज नहीं किए जा सकते, इसलिए इनको अमाइनो ग्रुप को निकालना पड़ता है। बचे हुए ऑर्गेनिक एसिड को किसमें कन्वर्ट कर दिया जाता है? कार्बोहाइड्रेट्स या फैट्स में कन्वर्ट कर दिया जाता है। तो जो जानवर, जो जानवर क्या निकालते हैं, जो जानवर अमोनिया निकालते हैं, क्या निकालते हैं? अमोनिया रिलीज करते हैं, वो कौन से जानवर होते हैं? अक्वेटिक जानवर होते हैं, राइट। और उनको क्या बोला जाता है? अमोनोटेलिक ऑर्गेनिजम्स बोला जाता है। और इस प्रोसेस को क्या बोला जाएगा? अमोनोटेलिज्म। कौन से जानवर हुए ये जो पानी में रहते हैं? अमीबिया, पैरामीशियम, स्पॉन्जेस में, स्पॉन्जेस में sycon, cnidarian, coelenterates, hydra, liver fluke, tapeworm, ascaris, Nereis, earthworm, leech और काफ़ी सारे अक्वेटिक आर्थ्रोपोड जैसे कि प्रॉन और हमारे अक्वेटिक मॉलस्क जैसे कि पिला, हमारी बोनी फिशेज हैं जैसे कि लेबियो, आर्थ्रो एम्फीबियंस है, राइट। टैडपोल है, जो फ्रॉग का क्या है, टैडपोल है, वो पानी में जन्मता है, वो कहाँ पैदा होता है? पानी में पैदा होता है, तो वो क्या सिक्रीट करता है? अमोनिया सिक्रीट करता है। जैसे कि सैलेमेंडर है, क्रोकोडाइल है, वो सब क्या रिलीज करते हैं? अमोनिया रिलीज करते हैं। यूरियोटेलिज्म क्या होता है? जो जानवर क्या रिलीज करते हैं? यूरिया रिलीज करते हैं, ऐसे जानवर को यूरियोटेलिक बोलते हैं। ऐसे जानवर, ऐसे यूरियोटेलिक या यूरियो जो रिलीज करते हैं उस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं? यूरियोटेलिज्म बोलते हैं, ठीक है। कौन कौन से जानवर हैं जिनको थोड़ा पानी चाहिए, लेस वाटर चाहिए, क्योंकि यूरिया को कम पानी चाहिए, तो वो जानवर जो कि क्या हो सकते हैं, एम्फीबियंस हो सकते हैं, मतलब पानी पे भी रहते हैं और लैंड पे भी रहते हैं। और जैसे कि एस्कैरिस और अर्थवॉर्म तो दोनों क्या है, अमोनोटेलिक भी हैं और यूरियोटेलिक भी हैं। Cartilaginous fishes, right, sharks, stingrays and semi aquatic amphibians such as frogs, toads, aquatic और सेमी एक्वेटिक रेप्टाइल्स जैसे कि turtles, terrapins, alligators and all other mammals जो क्या रिलीज करते हैं, यूरिया रिलीज करते हैं। यूरिया कम जहरीला होता है, कम सॉल्यूबल होता है पानी में, इसलिए ये स्टे कर सकता है हमारी बॉडी में, हमारी बॉडी में थोड़े टाइम तक रह सकता है यूरिया, फिर हम इसको बाहर निकालते हैं, राइट। शार्क्स जो मैंने आपको बताया था, शार्क्स क्या थी? पार्शियल ऑस्मो कॉन्फॉर्मर्स थी, मतलब शुरू में तो वो अपनी इंटरनल ऑस्मोलैरिटी मेंटेन करती हैं, लेकिन बाद में वो नहीं करती हैं, बाद में वो क्या करती हैं, यूरिया को ही शरीर से बाहर निकाल देती हैं, क्योंकि यूरिया क्या होने लगता है, ज़्यादा होने लगता है, तो उनका जो ब्लड का ऑस्मोटिक प्रेशर है वो बढ़ने लगता है, जिससे कि उनके शरीर में पानी आना रुक जाता है, राइट।
यूरिकोटेलिज्म, अब यूरिकोटेलिज्म क्या है? जो ऑर्गेनिजम्स क्या रिलीज कर रहे हैं, यूरिक एसिड रिलीज कर रहे हैं, पानी में बिल्कुल इनसॉल्यूबल है, वाटर में सॉल्यूबल नहीं होता है, और क्या है, टॉक्सिक भी बहुत कम है, बहुत कम जहरीला है, राइट। जो ऑर्गेनिजम्स यूरिक एसिड रिलीज करते हैं उनको यूरिकोटेलिक बोलते हैं। इस प्रोसेस को हम बोलते हैं यूरिकोटेलिज्म, राइट। ठीक है, एनिमल्स जो कहाँ रहते हैं, ड्राई कंडीशंस में, सूखे में रहते हैं, and have to conserve water in their bodies, therefore they synthesize crystals of uric acid from ammonia. ठीक है, आगे आते हैं यूरिक एसिड के जो क्रिस्टल्स होते हैं वो नॉन टॉक्सिक होते हैं, टॉक्सिक नहीं होते हैं और सॉल्यूबल नहीं होते पानी में, इसलिए ये शरीर में रह सकते हैं एज कैसे, सॉलिड क्रिस्टल्स। किस किस के बारे में पढ़ा हमने? कॉकरोच के बारे में पढ़ा जो यूरिक एसिड रिलीज करते हैं, और जो बर्ड्स होती हैं हमारी वो भी यूरिक एसिड रिलीज करती हैं। कौन कौन है? इंसेक्ट्स जिसमें कॉकरोच है, लैंड पे रहने वाले क्रस्टेशियंस, ऑनिस्कस, हेलिक्स है, लैंड स्नेल है, लिजर्ड एंड बर्ड्स। सांप भी क्या होते हैं, यूरिकोटेलिक होते हैं। अब जो कॉन्सेंट्रेशन है यूरिक एसिड का, यूरिक एसिड आपको गुआनो में, गुआनो क्या होता है, सी बर्ड का एक्सक्रीटा होता है। सी बर्ड का एक्सक्रीटा आपको कहाँ मिलेगा, आइलैंड्स पे मिलेगा। कहाँ मिलेगा, आइलैंड्स पे मिलेगा, जो कि क्या है, मरीन या लिटोरल आइलैंड्स है हमारी इंडिया के कंट्री के। वहाँ पे क्या मिलते हैं आपको, सी बर्ड्स का जो क्या होता है, एक्सक्रीटा होता है, वो कैसा होता है, गुआनो में रिच होता है। तो इसको कैसे यूज़ करा जाता है, एक फर्टिलाइज़र की तरह यूज़ करा जाता है। कैसा यूज़ करा जाता है, फर्टिलाइज़र की तरह यूज़ किया जाता है। अब प्राइमेट्स जैसे कि मैन ऑल्सो कई बार क्या सिक्रीट करते हैं, यूरिक एसिड। तो कई बार जब हम ब्लड टेस्ट कराते हैं तो ब्लड टेस्ट में क्या एक कंपोनेंट को मेजर किया जाता है, यूरिक एसिड को मेजर किया जाता है। लेकिन ये यूरिक एसिड हमारे शरीर में बढ़ना नहीं चाहिए, right. Which is formed in the body by the breakdown of, किसकी ब्रेकडाउन से बन रहा है यूरिक एसिड, न्यूक्लिक एसिड्स के ब्रेकडाउन से बन रहा है, राइट। अमीनोटेलिज्म मतलब जो organism excess of amino acids release करते हैं, क्या एक्सक्रीट करते हैं, बहुत ज़्यादा अमीनो एसिड्स हैं, उनको बोलते हैं अमाइनोटेलिक ऑर्गेनिज्म। अमाइनोटेलिक ऑर्गेनिजम्स में कौन आते हैं, हमारे इकाइनोडर्म्स जैसे कि स्टार फिशेज। ये क्या सिक्रीट करती हैं, अमाइनो एसिड सिक्रीट करती है, और इस प्रोसेस को क्या बोलते हैं, अमाइनोटेलिज्म बोलते हैं, राइट। गुआनोटेलिज्म में हमने किसमें पढ़ा था, गुआनिन सिक्रीट करती हैं कौन, स्पाइडर्स, और इनको क्या बोलते हैं, गुआनोटेलिक बोलते हैं, और इस प्रोसेस को बोलते हैं गुआनोटेलिज्म।
अब हम आ जाते हैं हमारे human excretory system पे, जिसमें हम पढ़ने वाले हैं हमारे चार organs, kidney, ureters, urinary bladder and urethra. जो हमारा मेजर कंपोनेंट, जो हमारा सबसे ज़्यादा बनाता है, जो फिल्टर करता है ब्लड को, वो कौन है? किडनी है। किडनी से जो क्या है, फिल्ट्रेट जो है, जो यूरिन है, उसको कहाँ ले जाने वाला, मूत्राशय के पास में ले जाने वाला वो कौन है? यूरेटर्स है। फिर मूत्राशय है जहाँ पे आपका मूत्र कुछ टाइम के लिए रहता है और उसके बाद किससे, यूरेथ्रा से बाहर निकल जाता है। ठीक है, तो हम इसके बारे में पढ़ने वाले हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे किडनी के बारे में कि किडनी कहाँ प्रेजेंट है। तो किडनी हमारे शरीर में कहाँ प्रेजेंट है? किडनी प्रेजेंट है हमारे लंग्स के जस्ट नीचे, right. So kidney is present, क्या है किडनी? लंग्स की जस्ट नीचे प्रेजेंट है। और इसको प्रोटेक्शन कौन देता है? यहाँ से जो हैंगिंग क्या है, जो फ्लोटिंग रिब्स हैं, जो क्या है, जो रिब्स क्या है, हवा में लटक रही हैं, वो क्या करती हैं, हमारी किडनी को प्रोटेक्ट करती हैं। तो किडनी ये हमारी क्या है, ये हमारी किडनी है। और किडनी से कौन जुड़ा हुआ है? एक रीनल वेन जुड़ी हुई है और एक रीनल आर्टरी जुड़ी हुई है, राइट। और किडनी में से कौन निकल रहे हैं? यूरेटर्स निकल रहे हैं, जो यूरिन को ब्लैडर के पास लेके जा रहे हैं, जिसको क्या बोला है, और फिर ब्लैडर में से यूरिन क्या निकल रहा है, यूरेथ्रा से बाहर निकल रहा है, ठीक है। सो किडनी कैसे होती है? दो किडनीज हमारे पास होती हैं और इनका शेप कैसा होता है, इनका आकार कैसा होता है, राजमा की तरह होता है, इसलिए इसको क्या बोला जाता है, किडनी बीन, या फिर राजमा को और हम क्या बोलते हैं, किडनी बीन बोला जाता है। इसका शेप कैसा है, किडनी बीन शेप्ड है, राजमा की तरह शेप्ड है। और इसमें जो ये नॉच है, जहाँ से क्या निकल रहा है, जहाँ से हमारे वेन्स भी निकल रही हैं और आर्टरीज भी जुड़ी हुई हैं और साथ में जो क्या है यूरेटर भी निकल रहा है, इस जगह को, इस नॉच को हम क्या कहते हैं, हिलस कहते हैं। क्या कहते हैं, हिलस कहते हैं। और इस हिलस में से कौन कौन आ रहा है, blood vessels, lymph vessels, nerves and ureter इसमें जाता है और बाहर भी यहीं से निकल के आता है, ठीक है। अब अगर हम साइज की बात करें तो हमारे पास अगर जो एक किडनी है, एक किडनी की अगर हम साइज की बात करते हैं तो एक किडनी जो है वो कितनी लंबी होती है, जो उसकी लंबाई है, लेंथ है, वो कितनी होती है, ग्यारह सेंटीमीटर की होती है। चौड़ाई इसकी कैसी होती है, पाँच सेंटीमीटर की होती है। और जो इसकी मोटाई है, जो क्या है, मोटाई है, वो इसकी थिकनेस है वो थ्री सेंटीमीटर लॉन्ग होती है, right. Kidney is about eleven centimetre long, five centimetre wide and three centimetre thick, ठीक है। इसके आपको हमने क्या बता दिए, डायमेंशंस बता दिए। अगर मेल है तो उसमें डेढ़ सौ ग्राम की होगी, फीमेल है तो उसमें एक सौ पैंतीस ग्राम की होगी। कहाँ सिचुएटेड होते हैं, शरीर में आगे सिचुएटेड होते हैं, पीछे की तरफ नहीं होते।
आगे की तरफ होते हैं, एब्डोमेन में होते हैं, राइट, एब्डोमिनल सीलोम में होते हैं। एक राइट में होती है, एक लेफ्ट में होती है। और क्या होता है, दो पेयर्स किसके, जो रिब्स के होते हैं, जो अभी आपको एक डायग्राम भी दिखाया जाएगा, वो देखो, देखिए ये डायग्राम है। तो ये जो क्या है, जो लास्ट के दो लटकते हुए क्या हैं आपके रिब्स हैं, क्या हैं जो आपके लास्ट लटकते हुए दो फ्लोटिंग रिब्स हैं, वो क्या प्रोटेक्ट कर रहे हैं, आपकी किडनी को प्रोटेक्ट कर रहे हैं। किससे प्रोटेक्ट कर रहे हैं, किसी झटके से, किसी इन, जर्क से, इनसे प्रोटेक्ट कर रहे हैं, ठीक है। तो जो कॉन्केव साइड है, कॉन्केव साइड कौन सा होता है किडनी का, कॉन्केव साइड होता है जहाँ से वो अंदर धसी हुई होती है, ये शरीर के अंदर की तरफ होता है, जबकि जो कॉन्वेक्स साइड है वो बाहर एब्डोमिनल वॉल की तरफ होता है, राइट। और जो राइट किडनी होती है, अगर आप यहाँ पर देखें तो ये क्या है, राइट किडनी है। राइट किडनी थोड़ी सी नीचे है क्योंकि इसके ऊपर यहाँ कौन होता है, लिवर होता है, जबकि जो ये लेफ्ट किडनी है ये थोड़ी सी ऊपर होती है। देखिए ये यहाँ आ रही है और ये इसके थोड़ा ऊपर है, और ये कहाँ होती है, सेंटर लाइन के, मीडियन लाइन के थोड़ा पास में भी होती है, ठीक है। चलिए, तो और किडनीज जो हमारे पास है वो कैसी होती है, मेटानेफ्रिक होती हैं। कैसी होती हैं, मेटानेफ्रिक होती हैं, राइट। तो मेटानेफ्रॉन्स हमारे पास, मेटानेफ्रिक नेफ्रॉन्स है, राइट। तो अब जो किडनी है उसकी अगर हम स्ट्रक्चर की बात करते हैं तो पहले चलिए आइए इसका डायग्राम बना लेते हैं किडनी का। तो किडनी की अगर हम डायग्राम की बात करें तो किडनी का शेप कैसा है, ऐसा है, ठीक है। ये किडनी का शेप है। ये जो बाहर वाला है, जो ये है, इसको हम बोलते हैं रीनल कैप्सूल। क्या बोल रहे हैं, रीनल कैप्सूल बोल रहे हैं। और ये किसका बना हुआ है, ये बना हुआ है हमारे फाइब्रस कनेक्टिव टिश्यू का। किसका बना हुआ है, फाइब्रस कनेक्टिव टिश्यू का बना हुआ है। किसका बना हुआ है, फाइब्रस कनेक्टिव टिश्यू का बना हुआ है, राइट। ये आउटर, अब इसके साथ ये आउटर जो है ये एक प्रोटेक्टिव लेयर है। क्या है, प्रोटेक्टिव लेयर है। इसके ऊपर ही क्या होता है, एक फैट की लेयर होती है, एडिपोज टिश्यूज की लेयर होती है। क्या होती है, एडिपोज टिश्यूज की लेयर होती है, एडिपोज टिश्यूज, राइट। ऐसे ऐसे बना दूं तो क्या है, ये फैट की लेयर है, और इस फैट की लेयर को फिर से एक फाइब्रस कनेक्टिव टिश्यू की लेयर कवर करती है, जिसको बोलते हैं फेसिया। क्या बोलते हैं, फेसिया, ठीक है। देखो पहले क्या है, रीनल कैप्सूल है, और रीनल कैप्सूल के बाहर क्या है, रीनल कैप्सूल के बाहर है एडिपोज लेयर की टिश्यू, और उसके बाद क्या है हमारी फैसिया।
राइट। समझ आ रहा है ये? तो ये क्या है, अब देखो इसको अगर हम मार्क करें तो ये है हमारा रीनल कैप्सूल, फिर ये है हमारी एडिपोज टिश्यू की लेयर, एडिपोज टिश्यू, राइट। ये क्या है, एडिपोज टिश्यू की लेयर, और ये जो बाहर वाली है इसको हमने क्या बोला है, फैसिया। तो ये जो फैसिया है और जो एडिपोज टिश्यू है और रीनल कैप्सूल है, ये सब क्या काम करते हैं, ये सब काम करते हैं प्रोटेक्शन में, किडनी को बचाते हैं। ये सब काम करते हैं प्रोटेक्शन में, किडनी को बचाते हैं इन्फेक्शन से, जर्क से, राइट। अब किडनी के जब हम अंदर आते हैं तो किडनी के जो बाहर का जो रीजन है, जो क्या है, जो ये वाला रीजन है, बाहर का जो रीजन है, ये थोड़ा सा कैसा होता है, डार्क होता है, राइट। ये वाला जो रीजन है ये क्या होता है, डार्क होता है, ठीक है। इसको थोड़ा सा डार्क बना दे, डार्क शेड का बना देते, चलो। ये होता है डार्क, ये कैसा होता है, डार्क होता है, राइट। और इसको क्या बोलते हैं हम, किडनी का कॉर्टेक्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं, this is the cortex. क्या होता है ये, this is the cortex, that is the dark region, right. इसको हमने क्या बोला है, कॉर्टेक्स, ठीक है। अब कॉर्टेक्स के बाद में एक लाइटर रीजन आता है। क्या आता है, लाइटर रीजन आता है, जिसको अंदर हम क्या बोलते हैं, मेड्यूला बोलते हैं। और इस मेडुला में क्या होता है, पिरामिड लाइक स्ट्रक्चर्स होते हैं। क्या होते हैं, पिरामिड लाइक स्ट्रक्चर्स होते हैं, जिनको हम बोलते हैं मेड्यूलरी पिरामिड। कॉर्टेक्स के बाद क्या चालू होता है, मेड्यूला चालू होता है। और ये जो मेड्यूला है, ये पिरामिड्स है, ये ऐसे स्ट्राइटेड होते हैं। इनमें क्या होते हैं, स्ट्राइटेड अपीयरेंस होती है। और ये हैं क्या हमारे मेड्यूलरी पिरामिड्स। ये क्या है हमारे मेड्यूलरी पिरामिड्स, राइट। इन पिरामिड्स के बीच में, इन पिरामिड्स के बीच में कई बार थोड़ा सा ये जो कॉर्टेक्स है ये इन पिरामिड्स के बीच में भी आ जाता है ऐसे, ठीक है। इन पिरामिड्स के बीच में क्या आ रहा है, ये कॉर्टेक्स ऐसे आ जाता है। अब जब ये कॉर्टेक्स इन पिरामिड्स के बीच में आता है तो इसको हम कहते हैं कॉलम ऑफ बर्टिन। क्या बोलते हैं इसको, हम बोलते हैं रीनल कॉलम ऑफ बर्टिन। जो ये एक्सटेंड हो रहा है बीच में, इसको हम बोलते हैं रीनल कॉलम ऑफ बर्टिन। इतनी बातें समझ आ गई। हर मेड्यूलरी पिरामिड एंड अप करता है into a minor calyx, right. Her medullary pyramid enter करता है इनटू अ माइनर कैलिक्स, और एक माइनर कैलिक्स मिलकर क्या बनाती है, एक माइनर कैलिक्स मिलकर क्या बनाती है, मेजर कैलिक्स बनाती है। क्या बनाती है, मेजर कैलिक्स बनाती है। और ये मेजर कैलिक्स ये मेजर कैलिक्स सब मिलकर क्या बनाते हैं? रीनल पेल्विस बनाते हैं, राइट। और रीनल पेल्विस किसमें ओपन होती है? यूरेटर में ओपन होती है। तो ये जो बाहर आई ये क्या है? यूरेटर है, राइट। ये जो मेडुलरी पिरामिड जहां खत्म हुआ इसको हमने क्या बोला? माइनर कैलिक्स बोला। काफी सारे माइनर कैलिक्स क्या मिलकर क्या बनाते हैं? मेजर कैलिक्स बनाते हैं। और दो से तीन मेजर कैलिक्स मिलकर क्या बनाते हैं? ये फनल लाइक स्ट्रक्चर बनाते हैं। जो ये स्ट्रक्चर है फनल लाइक स्ट्रक्चर जो ये नीचे जा रहा है इनटू यूरेटर, इसको हमने क्या बोला है? इसको हमने बोला है रीनल पेल्विस। क्या बोला है? रीनल पेल्विस बोला है, जो किसमें खुल रही है? यूरेटर में खुल रही है। तो ये क्या है आपकी? ये आपकी पूरी किडनी का स्ट्रक्चर है। इसका जो फंक्शनल और स्ट्रक्चरल यूनिट है जो आपका फिल्ट्रेशन करता है ब्लड का, वो कहाँ प्रेजेंट होता है? वो यहाँ प्रेजेंट होता है, जिसको बोला जाता है नेफ्रॉन। जिसको क्या बोला जाता है? नेफ्रॉन बोला जाता है। ठीक है, चलिए तो अब हम क्या देख रहे हैं? स्ट्रक्चर ऑफ किडनीज देख रहे हैं, राइट। तो हम सबसे पहले यहाँ देख रहे हैं कि जो किडनी है that is covered by a layer of fibrous connective tissue. किससे लेयर्ड है वो? एक फाइब्रस कनेक्टिव टिश्यू से लेयर्ड है, जिसको हमने क्या बोला है? रीनल कैप्सूल बोला है, जो कि किडनी को बचाता है किसी भी तरीके के इन्फेक्शन से या फिर किससे बचाता है? किसी भी तरीके की चोट से, इंजरी से बचाता है। इस कैप्सूल के चारों तरफ किसकी लेयर होती है? एक फैट लेयर होती है जिसको एडिपोज कैप्सूल बोलते हैं। और एडिपोज कैप्सूल के बाहर क्या थी? एडिपोज कैप्सूल के बाहर क्या बनाई थी हमने? आउटर लेयर बनाई थी, जिसको हमने क्या बोला था? फैसिया बोला था। इसको हमने क्या बोला था? ये फैसिया बोला था। फैसिया क्या करती है? फैसिया किडनी को जोड़ के रखती है, किससे? एब्डोमिनल वॉल से जोड़ के रखती है। फैट और फैसिया प्रोटेक्ट करते हैं किडनी को, और फैसिया किससे जोड़ती है? एब्डोमिनल वॉल से जोड़ती है। तो इनर रीनल कैप्सूल, राइट, उसको क्या बोला? जो inner renal capsule, renal capsule के अंदर जो डार्क रीजन है उसको हमने क्या बोला? कॉर्टेक्स बोला। अंदर लाइट वाले को हमने क्या बोला? मेडुला बोला, जिसकी अपीयरेंस कैसी है? स्ट्राइटेड है, ऐसे लाइन लाइन बनाया था मैंने। और मेडुला किस में डिवाइडेड है? ऐसे पिरामिड में डिवाइडेड है, राइट। अब जो ये क्या है, जो मेडुला है हमारा, एक मेडुला को हम यहाँ बना लेते हैं ऐसे, राइट। ये जो मेडुला है इसकी ऐसे स्ट्राइटेड रीजन है, राइट। अब जो मेडुला का ये जो ट्रायंगुलर रीजन है, इसको हमने, ये जो ये एरिया है इसको हमने बोला है रीनल पैपिला। क्या बोला है? रीनल पैपिला बोला है। हर मेडुलरी पिरामिड ओपन करता है into a minor calyx, right. और ये माइनर कैलिक्स ऐसे काफी सारे माइनर कैलिक्स मिलके क्या बनाते हैं? मेजर कैलिक्स, राइट। तो ये क्या है? This is minor calyx, और ये क्या है? मेजर कैलिक्स है, M A J O R, major calyx, ठीक है। So medulla is divided into a number of conical areas. Conical मतलब triangle shaped areas. Medullary pyramids कितने हैं? 15 से 16, हैविंग देयर ब्रॉड बेस। ये जो ब्रॉड बेस है ये किसकी तरफ होता है? कॉर्टेक्स की तरफ होता है। और ये जो कॉनिकल एरिया है एपेक्स, ये किसकी तरफ होता है? इंटरनल साइड की तरफ होता है। हर रीनल मेडुलरी पिरामिड किसमें टर्मिनेट होता है? एक रीनल पैपिला में कन्वर्ट होता है या टर्मिनेट होता है, राइट right? और मेडुलरी पिरामिड्स के बीच में जो सब्सटेंस है कॉर्टेक्स का, दैट एक्सटेंड्स, जो बीच में आता है उसको हमने क्या बोला है? Columns of renal columns of Bertin बोला है। अब जो मेडुलरी पिरामिड है वो किससे कनेक्टेड होते हैं? माइनर कैलिक्स से। माइनर कैलिक्स 7 से 13, राइट। और हर माइनर कैलिक्स किसमें खत्म होता है या किसमें खुलता है? मेजर कैलिक्स में खुलता है। एक ह्यूमन की किडनी में 2 से 3 मेजर कैलिक्स होते हैं जो कि फिर से खुलते हैं एक funnel like, funnel like structure मतलब ऐसा स्ट्रक्चर, इसको क्या बोलते हैं? फनल। इसको क्या बोलते हैं हम? फनल लाइक स्ट्रक्चर, जिसको हमने क्या बोला है? रीनल पेल्विस बोला है, जो कि इवेंचुअली रीनल पेल्विस किसमें खुलता है? यूरेटर में खुलता है। किसमें खुलता है? यूरेटर में खुलता है। हर किडनी में 10 लाख जो उसके स्ट्रक्चरल यूनिट्स है, 10 लाख नेफ्रॉन्स होते हैं। क्या होते हैं? 10 लाख नेफ्रॉन्स होते हैं, या फिर हम इसको क्या बोल सकते हैं? 1 मिलियन स्ट्रक्चर होते हैं, जो कि किडनी के क्या होते हैं? स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट्स होते हैं, राइट। ये आपका क्या है? किडनी का स्ट्रक्चर है जो मैंने आपको बना के दिखाया था, राइट। अब ये है हमारा बाहुबली डायग्राम, इसमें आपको सब कुछ मिलेगा। क्या क्या मिलेगा? कैप्सूल मिलेगा, कॉर्टेक्स, मेड्यूला, राइट। ये मेड्यूला है, ये कॉर्टेक्स है, कैप्सूल, रीनल पिरामिड, ये क्या है? मेडुलरी पिरामिड है। पैपिला ये जगह है, इंटरलोबर आर्टरीज है, मतलब क्या हो रहा है, यहाँ से जब आर्टरी घुस रही है, यहाँ से जो ब्लड की जो आर्टरी घुस रही है वो कहाँ जा रही है? हर मेडुलरी पिरामिड में और हर लोब में जा रही है, इसलिए इसको क्या बोला है? इंटरलोबर एंड इंटरलोब्यूलर आर्टरी भी बोला है, राइट। हर मेडुलरी पिरामिड को क्या मिल रहा है? ब्लड सप्लाई रीनल आर्टरी से मिल रहा है। रीनल आर्टरी कहाँ से आ रही है? हार्ट के पास से आ रही है। और, और जिस जगह में क्या है, रीनल आर्टरी, रीनल वेन और रीनल पेल्विस और बाहर निकलते हैं, उस जगह को क्या बोलते हैं? हिलस बोलते हैं। यहाँ पे आपको माइनर कैलिक्स भी दिख रही है, ये जो छोटी छोटी है ये क्या है? माइनर कैलिक्स है।
अगर हम इसको इस कलर से बनाएं तो ये क्या है, एक माइनर कैलिक्स, दो माइनर कैलिक्स, दो माइनर कैलिक्स मिलकर क्या बना रही है, एक मेजर कैलिक्स मिलकर बना रही है, राइट। यूरेटर्स पे आते हैं जो पाइप्स किडनी से क्या लाते हैं, यूरिन बाहर लाते हैं। So ureter of each kidney leaves from renal pelvis into the hilus and her ureter 25 से 30 सेंटीमीटर लंबा होता है। कितना होता है? 25 से 30 सेंटीमीटर लंबा होता है। नैरो होते हैं, वाइट होते हैं, ट्यूब्यूलर स्ट्रक्चर्स होते हैं and run backward along the abdominal wall to open into the urinary bladder, right. अगर हम यूरेटर्स का क्या देखें, क्रॉस सेक्शन देखें, तो हम ये देखेंगे कि वो किसके बने हुए हैं, ट्रांजिशनल एपिथेलियम के बने हुए हैं। किसके बने हुए हैं? ट्रांजिशनल एपिथेलियम के बने हुए हैं। और दे कैरी यूरिन, यूरिन को, मूत्र को कहाँ से लेकर आते हैं, किडनी से यूरिनरी ब्लैडर में लेकर आते हैं। यूरिनरी ब्लैडर की अगर हम बात करें तो यूरिनरी ब्लैडर क्या है, यूरिनरी ब्लैडर एक मस्क्यूलर बैग है। उसका शेप कैसा है, ऐसा शेप है, राइट, ऐसा कुछ शेप है। यहाँ पर क्या चालू हो जाता है, इस जगह पे यूरेथ्रा चालू हो जाती है, जिसका साइज मेल और फीमेल में अलग अलग होता है, राइट। तो अब क्या है, यहाँ पर दो तरीके की मेम्ब्रेन्स होती हैं, एक होती है आउटर मेम्ब्रेन, राइट, एक होती है मिडल मेम्ब्रेन, एक होती है ये मिडल मेम्ब्रेन और एक होती है ये इनर मेम्ब्रेन, राइट। तो जो इनर है, जो इनर एंड आउटर, ये दोनों तो कैसी हैं, ये दोनों लॉन्गिट्यूडनल मसल फाइबर्स की बनी हुई है। किसी की बनी हुई है? लॉन्गिट्यूडनल मसल फाइबर्स की बनी हुई है, लॉन्गिट्यूडनल मसल फाइबर्स। लेकिन जो मिडल लेयर होती है, जो क्या होती है, मिडल लेयर होती है, वो किसकी बनी हुई है, वो बनी हुई है सर्कुलर मसल फाइबर्स की। किसकी बनी हुई होती है? सर्कुलर मसल फाइबर्स की। अब ये जो सर्कुलर मसल फाइबर्स है, ये जो क्या है, सर्कुलर मसल फाइबर्स है, ये यहाँ पर जहाँ पर क्या होता है, यूरेथ्रा की ओपनिंग होती है, वहां पर ये किस में ट्रांसफॉर्म हो जाता है, इंटरनल स्फिंक्टर में। इंटरनल स्फिंक्टर मतलब जो कि हमारे क्या है, कंट्रोल के बाहर है, इनवॉलेंट्री मसल से बना हुआ है, इनवॉलेंट्री है। लेकिन जो एक्सटर्नल स्फिंक्टर है, जो क्या है, एक्सटर्नल स्फिंक्टर है, वो किससे बना हुआ है, वो बना हुआ है वॉलंटरी मसल से। किससे? वॉलंटरी मसल से बना हुआ है। मतलब हम उसको ओपन या क्लोज करने में हमारा क्या है, कंट्रोल है। ठीक है, इतनी बात समझ आ गई। अब यहां से क्या आ रहा है, एक यूरेटर आ रहा है, यहां से एक यूरेटर आ रहा है, एक ओपनिंग ये हो गई, दूसरी ओपनिंग ये हो गई, तीसरी ओपनिंग ये हो गई, तो ये क्या बन रहा है, ये क्या बना? ये बना एक ट्राइगोन। क्या बना? एक ट्राइगोन बना। और यूरिन कहाँ स्टोर होता है? यूरिन इस मूत्राशय में ही स्टोर होता है। कहाँ स्टोर होता है? मूत्राशय में स्टोर होता है। सो यूरिनरी ब्लैडर कहाँ है? पेल्विक कैविटी में है। पियर शेप, उल्टी नाशपाती जैसा है, मस्कुलर है। इनर लाइनिंग उसकी किससे बनी हुई है? यूरेटर जिससे बना हुआ है, किससे? ट्रांजिशनल एपिथेलियम से यूरेटर भी बना है और यूरिनरी ब्लैडर भी बना हुआ है। मस्कुलर लेयर यूरिनरी ब्लैडर की काफी अच्छे से वेल डेवलप्ड होती है और उसको हम क्या बोलते हैं? इन सारी मसल्स को हम एक साथ क्या बोलते हैं? डेट्रूसर मसल बोलते हैं। क्या बोलते हैं? डेट्रूसर मसल बोलते हैं, ठीक है। अब इस डेट्रूसर मसल में जो लैटर होता है, डेट्रूसर मसल में तीन मेम्ब्रेन्स या तीन लेयर्स होती हैं स्मूथ मसल की, inner and outer longitudinal fibres की मसल बनी होती है। अब क्या है जो मैंने आपको ये तीनों बताया, ये तीनों किसकी बनी हुई हैं? स्मूथ मसल्स की बनी हुई है। किसकी बनी हुई है? स्मूथ मसल की बनी हुई है। जबकि ये जो एक्सटर्नल स्फिंक्टर है ये किसका बना हुआ है? स्केलेटल मसल्स का बना हुआ है। किसका बना हुआ है? स्केलेटल मसल्स का बना हुआ है। सो जो मिडल लेयर है वो किसकी है? सर्कुलर फाइबर्स की है। जिस एरिया में ब्लैडर यूरेथ्रा से जुड़ रहा है वहां पर जो सर्कुलर मसल फाइबर्स हैं या सर्कुलर स्मूथ मसल्स हैं वो किस में बदल जाते हैं? इंटरनल स्फिंक्टर में बदल जाते हैं, राइट। और जो इंटरनल स्फिंक्टर के नीचे क्या है? एक्सटर्नल स्फिंक्टर होता है, जो कि किससे बना हुआ है? स्केलेटल मसल से बना हुआ है और हमारे कंट्रोल में होता है, राइट। सिंपैथेटिक और पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम दोनों ही यूरिनरी ब्लैडर को कंट्रोल करते हैं। तो जो यूरेटर होते हैं वो पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट जो हमने डाइजेस्टिव सिस्टम के ईसोफेगस में पढ़ा था, उसी मूवमेंट से यूरिन को कहाँ लाती हैं? यूरिनरी ब्लैडर में लाती हैं। यूरिनरी ब्लैडर क्या है? एक ट्रायंगुलर रीजन है, एक क्या है? तिकोना रीजन है। ऐसे तीन ओपनिंग्स है उसमें, कौन कौन सी? यूरेटर जो दोनों ऊपर से आ रही है और नीचे से कहाँ है? यूरेथ्रा। तो यूरिनरी ब्लैडर उस एरिया को हमने क्या बोला है? ट्राइगोन बोला है। उस एरिया को हमने क्या बोला है? ट्राइगोन बोला है। और यूरिनरी ब्लैडर का फंक्शन क्या है? फंक्शन है मूत्र को इकट्ठा करके रखना, स्टोर करके रखना, राइट। ये है हमारा डायग्राम किसका? यूरिनरी ब्लैडर का। ये दो ओपनिंग्स आ रही हैं यूरेटर की, और ये यहाँ पर क्या है? इंटरनल यूरेथ्रल स्फिंक्टर है, ये एक्सटर्नल यूरेथ्रल स्फिंक्टर है, राइट। और ये जो मसल्स हैं इनको हमने क्या बोला है? डेट्रूसर मसल्स बोला है, राइट। अब हम आते हैं यूरेथ्रा पे, जहां से हमारा पेशाब बाहर निकलता है शरीर के। ये एक नली जैसी जगह होती है, केनाल लाइक स्ट्रक्चर होती है, जो कि ब्लैडर से निकलती है बाहर और शरीर के बाहर इसका मुंह खुलता है। It length differ in male and females.
जो फीमेल्स में यूरेथ्रा है, फीमेल्स में यूरेथ्रा चार सेंटीमीटर लंबी होती है, राइट। तो सबसे पहले अगर हम फीमेल की ओपनिंग देखें तो ऊपर क्या है, यूरेथ्रल ओपनिंग है। क्या है, यूरेथ्रल ओरिफिस बोलते हैं इसको। क्या बोलते हैं, ओरिफिस बोलते हैं। और इसके नीचे क्या है, वेजाइनल ओपनिंग है। क्या है, वेजाइनल ओपनिंग है, जो बर्थ केनाल की ओपनिंग होती है जहाँ से बच्चा बाहर आता है। यूरेथ्रल ओपनिंग अलग होती है, वेजाइनल ओपनिंग अलग होती है। इट जो अब यहाँ पे क्या है, यूरेथ्रा है, opens through urethral orifice in front of the vaginal aperture. मतलब ऊपर क्या है, यूरेथ्रल ओरिफिस, और नीचे क्या है, वेजाइनल ओपनिंग है। और फीमेल्स में जो यूरेथ्रा है वो चार सेंटीमीटर लंबी है। कितनी है, चार सेंटीमीटर लंबी है। जबकि यही मेल्स में कितनी है, ट्वेंटी सेंटीमीटर लेंथ है। एंड कहाँ खुलती है, पेनिस की टिप पर खुलती है, right, by a urinogenital aperture. क्यों यूरिनोजेनाइटल बोला, क्योंकि इस अपर्चर में क्या होता है, जो यूरेथ्रा होती है, जो यूरेथ्रा होती है किसकी, मेल्स की, वो दोनों लेती है। क्या लेकर आती है, सीमन भी लेकर आती है, राइट, टेस्टिस से, और क्या लेकर आती है, और यूरिन भी लेकर आती है, राइट। तो दोनों काम किससे होते हैं, यूरेथ्रा से ही बाहर आते हैं। तो इसके साथ में हमारा जो human excretory system के ऑर्गन्स है वो हमने सारे पढ़ लिए, राइट। अगली क्लास में मैं आपके लिए क्या लेकर आऊंगी, किडनी का स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट। सही समझा आपने, नेफ्रॉन के बारे में हम पढ़ेंगे। तो मिलेंगे अगली कक्षा में, तब तक के लिए बाय बाय।